आज हम कच्छा बारवी राजनीती पिज्ञान का अध्याएबारा नियोजय तरिकास की राजनीती को पढ़ेंगे पिछली क्लास में हमने पंच वर्षी योजनाओं पढ़ी थी आज उनी पंच वर्षी योजनाओं को आगे पढ़ेंगे तो आगर दूर्विक्ष और तंच वर्षी योजिनाव का इस फगर सब 1965 से 67 की समय में भारत में भयान दूर्विक्ष पड़ा मतलब आकाल पड़ा इससे नियोजन की पूरी रहनी की प्रभाविक हो गई और देश में खादू सुरक्षा पर विप्री प्रभाव पड़ा और इसके अपरिक्ष सनुनिक सुसाथ में के उत्राज में भारत में कही आगार जेलिये पढ़े जैसे पाकिस्तान से रहमनस से सनुनिक को 65 में रुपी का अवमुलियन 1966 में और मुत्र इस पीटी का दवाव इन काड़नों से चौथी पर चुवर्शी योजना के प्राजूप रद्द कर दिया गया था इसके इस काड़ पर ती बार्शी की योजना है जिनमें 1966 से 67 और 67 से 68 और 69 तक वो तयार किया गया और इसके बार चौथी योजना के प्राजूप के तौर पर कार्यान मिट की गई और सन 1970 में जब चौथी पंचिवर्शी योजना सर 1970 से 74 के भी चौथी पंचिवर्शी योजना संचालित होई तो योजना प्रत्रिया तिससे महाल हो गई इसको बीच में रूपका गया था लगभग दो वर्श सन 1965 से लेकर 1967 प्रिशी की अभिक्ता और जो भी कुछ पाधन में ब्रत्री दर की कमी ने वार्शी की योजनाओं के लिए उप्लब्न संसाधुनों को और शय कर दिता और गैर योजना में उप्च्च हो गई अथी कि उसी समय सरकार पर्याफ राजस संसाधुनों को पतिशीर करने से स्किति में नहीं थी क्योंकि अकाल बड़ा था उस समय दुर्बिक्ष के समय क्रिशी की अधिक्ता जो पैदावाद थी वो कम हो गई और जो कुछ पाधनों की ब्रधी भी कम हो गई जिससे कई योजनाओ और उपलग्द संसाधुनों में हानी हो गई या कमी आ गई फिर बार्शी की योजनाओं में टुर्शी अधिक्ता फाधन ने वो उत्पाधक्ता खास तोर पर सेजी के परिना सामने लानेवारी और यूनितल संभाविस समय में उत्पाधन बढ़ा सकने वानी योजनाओं क सर्वोच वरीता दीए कि जिससे प्रिश्य उत्पाधक्ता बढ़ जाए और खास तोर से जो योजनाओं जो नियम निस्तर पर थी नियूनतम ब्रद्दी में थी उन पे कितना अधिक उत्पाधन को बढ़ाया जा सके इन योजनाओं को सर्वोच प्रथम वरीता दी गए थ इन्हे वाजिक योजनाओं के दोरान भारत हरित क्रांती के दास्य द स्ट्रह needed Khrushy छेप्र में कांती पेदाकर्द्बी और उससे आगे विकास की स्टयं इस अरित क्रांथी योजनाओं में परिवार्नी यूजनका रिवोग cinnamon कांति निक्कर देग हुए और इसके अलावा उद्योग खनन परिवान संचार सामाधिक सेवां पर भी बर्द दिया गया इस हरित क्रांती में क्रिशी छेत्र में सचमुच एक नहीं उर्जा भर्दी नहीं क्रांती का इसमें पैदा हुए और इससे क्या हुए परिवार नियोजन कारिक्रमों को प्राथमिक तक दी गई और परिवार नियोजन के अलावा उद्योग खनन परिवान संचार और सामाजिक आर्थिक सेवां पर भी बर्द दिया गया अब है हरित क्रांती क्या थी और इसकी परिवार क्या थी तो क्रिशिकस इस्थिती अत्य अंतिसाथ के दसत में विप्रीट होगी और 65-65 की अवगी में जेश में सूखे की इस्थिती से रूपर होना पड़ा पर अभी दुर्विक चिशर्द आये था ना बोला था काल एसी इस्थिती तो क्या हुआ था सूखा पड़िया था और इस समय देश को चीन और साकिस्तान से युद्वी लड़ना पड़ा जिसके कारें प्रिश्थी उत्पादन प्रभावित हुआ और पूरे देश में विशे सवाख जिनों में सामान तक फादन की पेदा और खाद्यान की कमी से कोपोशन की स्थिती पैदा हो गई lovely ч Trans. 내 के मृत्यो दर 65 प्रतीशत प्रतीशथ में जो खाद्य पदास्ति उनकी मूल यह बहुत अधिक बढ़ गेते, आत्मान चूली लगेते, गेहु और चावल के दाम भी दुखनी हो गेते, पंजाब जैसे कुशाल रासु भी खाध्यान भी कमी की शिकाद हो गए और खाध्यान संकट के गंगी परिणाम हुए और सरकार मे खाध्यान आयत कर्दिकों मजबूर हो गए, देश के सामने सबसे बड़ा लक्ष खाध्यान उत्पादन में आद्वी नियोजन के सकरात्मा परिनाम अधुमिल हो गए तकी, देर देर सिती में सुधार आया, किसानों में हल्की जज़ते तक इसकिमाल किया, जिससे कि अधि अधिक त्रिशी की पैदावार हो सके, नहरों और नलकूपों से सिचाय आरम दे कोई, क्योंकि वर्षा पर नेभर रहना, सुखे को आमंतरित करना था, गोबर के स्थान पर कार्दानों, गोबर के स्थान पर कार्दानों सेनियर में तरहाईनी खाध्यों का प्रयों भी अधिक किया गया और अधिक उत्पादन बनाने बीच होए और मशीनों से इसका पसल की कता ही की गए। मानिचिक पसलों जैसे गन्या, कपार, जूर, तिलहन, सर्जियों के उत्पादन पर भी ध्यान गिया गया। और इसका परिणाम क्या हुवा कि रिशी छेट्पर में अत्याधिक करती हुई और समग्र रूप से हरित्पादन की इसको क्या दी नहीं सर्जिया गया। हरित्पादन की शुरुआत अमेरिका के रॉपफेलर फाउंडेशन की सहायता से हुई थी, यह मेक्सिको और फिलिपिनस जवारतिशЕТ उन्च उत्पादन दर वाले बिज़ो से हुई यह को चांवर्या ब्यक्सिट। और यह मेक्सिको और फिलिपिनस вед्र वाले बिजो में हुई गेनू और चावल था इसमें के बीज इसमें विक्सेत किये गए।